नमस्ते छात्रों, मैं हूँ श्री गायकवाड़ R. L. ज्ञानसमृद्ध दिशा चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत। छात्रों, आज हम कक्षा नौवीं इकाई दूसरी पाठ पांचवा Atit Ke Patra इसका स्वाध्याय देखते हैं। छात्रों, इस वीडियो को बार बार देखिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, अगर आप पहली बार मेरे इस वीडियो को देख रहे हो तो मेरा यूट्यूब चैनल ज्ञानसमृद्ध दिशा इसे अवश्य सब्सक्राइब कीजिए।
छात्रों, कक्षा नौवीं इकाई दूसरी पाठ पांचवा Atit Ke Patra इसका स्वाध्याय। छात्रों, स्वाध्याय जो है वो कृति पत्रिका पर आधारित है। परिच्छेद क्रमांक पहला कहाँ से शुरू होता है? परिच्छेद क्रमांक पहला देखिए यहाँ पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक छप्पन पर है, 56। वहां पर कहाँ से शुरू होता है? एक साल पहले यहां से शुरू होता है, लिखता हूं यहां तक। इस परिच्छेद में कठिन शब्दार्थ आए हैं, वो है खुद ब खुद, मतलब अपने आप, स्वयं। इस परिच्छेद पर आपको कुछ कृतियां हल करनी है। तो कृति पहली है, इसके लिए प्रश्न है, निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। पहली कृति है आकलन कृति, आकृति पूर्ण कीजिए। तो पहली आकृति है नंबर एक, विनोबा जी ने वृत्त लिया था। किसका वृत्त लिया था विनोबा जी ने? देखिए ये है उत्तर, विनोबा जी ने उत्तर <clears throat> वृत्त लिया था ब्रह्मचर्य वृत्त का पालन करते हुए देश सेवा करने का। अगला प्रश्न है, अगली कृति है, हाई स्कूल में दाखिल होते समय विनोबा जी को शोक लगा। कौन सा शोक लगा विनोबा जी को? जरा देखिए, ये हाई स्कूल में दाखिल होते समय विनोबा जी को शोक लगा भागवत गीता के अध्ययन का। छात्रों, दूसरा प्रश्न, उत्तर लिखिए। विनोबा जी के पिता ने कौन सी दूसरी भाषा पढ़ने की आज्ञा दी? वो दूसरी भाषा पढ़ने की आज्ञा दी थी, वो कौन सी? देखिए उत्तर, विनोबा जी के पिता ने दूसरी भाषा के तौर पर फ्रेंच पढ़ने की आज्ञा दी। दूसरा प्रश्न है, देखिए, किस लोभ के कारण विनोबा जी वाई में अधिक दिन रुक गए? कौन सा लोभ था जिसकी वजह से वो वाई में रुके थे? तो ये लोभ था। देखिए उत्तर, नारायण शास्त्री मराठे के पास उपनिषदों का अध्ययन करने के लोभ के कारण विनोबा जी वाई में अधिक दिन रुक गए। प्रश्न क्रमांक तीसरा है और वो है यह, सही विकल्प चुनकर वाक्य वाक्यों की पूर्ति कीजिए। जैसा पहला प्रश्न है, गीता पर मेरा प्रेम डैश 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 मतलब रिक्त स्थान, कभी नहीं हुआ था, कम नहीं हुआ था, ज्यादा नहीं हुआ था। तो कौन सा उत्तर सही है? कम नहीं हुआ था, ये उत्तर सही है। तो आपको रिक्त स्थान में उत्तर भर देना, उसके नीचे अधोरेखांकित करना है। दूसरा प्रश्न है, उसके बाद मैं आगे रिक्त स्थान है, हाई स्कूल में दाखिल हुआ, कॉलेज में दाखिल हुआ, स्कूल में दाखिल हुआ, कहाँ? तो उत्तर है हाई स्कूल में दाखिल हुआ। आपको उत्तर देखिए कैसा यहाँ पर, गीता पर मेरा प्रेम कम नहीं हुआ, कम नहीं हुआ, इसे अधोरेखांकित करना है। उसके बाद मैं हाई स्कूल में दाखिल हुआ, इसे अधो अधोरेखांकित करना है। ठीक है, कृति क्रमांक दूसरी आकृति पूर्ण कीजिए। विनोबा जी ने इन्हें पत्र लिखे थे। विनोबा जी ने पत्र किन्हें लिखे थे? मामा फड़के को। परिच्छेद में आप उत्तर ढूंढिए, तलाश कीजिए उत्तर की। यह है उत्तर, विनोबा जी ने उन्हें पत्र लिखे थे, किसे? मामा फड़के जी को। अगला प्रश्न है, वाई में विनोबा जी इनसे मिले। वाई में किन से मिले थे? वो वाई में मिले थे नारायण शास्त्री मराठे नामक एक आजन्म ब्रह्मचारी से। अगला प्रश्न है, जोड़ियां बनाइए या जोड़ियां लगाइए या जोड़ियां मिलाइए, ऐसा प्रश्न आ सकता है। गुट अ, अ में है देश सेवा, वेदांत, उपनिषद, आजन्म। ब गुट में है ब्रह्मचारी, अध्ययन, वृत्त, अभ्यास, ये शब्द हैं। तो आपको सही जोड़ियां मिलानी है। तो कैसी होगी जोड़ियां? इस तरह से। देश सेवा, इसका उत्तर है <clears throat> वृत्त। वेदांत का उत्तर है अभ्यास। उपनिषद इसकी जोड़ी है अध्ययन। आजन्म इसकी जोड़ी है ब्रह्मचारी। छात्रों, परिच्छेद से दो ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए जिनके उत्तर निम्नलिखित वाक्य हो या निम्नलिखित उत्तर हो। पहला उत्तर यह होना चाहिए, ऐसा प्रश्न बनाइए, विनोबा जी ने खुद ब खुद संस्कृत का अभ्यास शुरू किया। तो आप प्रश्न कैसा बनाओगे इस उत्तर के लिए, जरा देखिए इस तरह से, विनोबा जी ने खुद ब खुद किसका अभ्यास शुरू किया, आगे प्रश्नार्थ चिन्ह देना जरूरी है। दूसरा प्रश्न का उत्तर ये है, वाई में ब्रह्मचारी मराठे विद्वान विद्यार्थियों को वेदांत तथा दूसरे शास्त्र सिखाने का काम करते थे। तो आपको प्रश्न निर्माण करना है जिसका उत्तर ये होना चाहिए। तो प्रश्न कैसा होगा देखिए इस तरह से, वाई में ब्रह्मचारी मराठे क्या काम करते थे, यह उत्तर है। प्रश्न बनाना ही आपका उत्तर है। कृति क्रमांक तीसरी शब्द संपदा। पहला, परिच्छेद में प्रयुक्त भाववाचक संज्ञा चुनकर लिखिए। परिच्छेद में कौन कौन से शब्द भाववाचक आए हैं? पहला है ब्रह्मचर्य, दूसरा शब्द श्रद्धा, तीसरा प्रेम, चौथा लोभ। अगला प्रश्न है, परिच्छेद में प्रयुक्त सर्वनाम चुनकर लिखिए। नाम के बदले आने वाले शब्दों को या नामों को सर्वनाम कहते हैं। तो कौन कौन से शब्द आए जरा ढूंढिए तो। हाँ ये है, देखिए उत्तर में कौन से, मुझे, आप, उनके, मैंने, ये शब्द आए हैं। प्रश्न तीसरा है, परिच्छेद में प्रयुक्त विराम चिन्ह चुनकर लिखिए। परिच्छेद में कौन कौन चुनना <clears throat> चिन्ह है? तो पहला चिन्ह योजक चिन्ह, ये थोड़ी स्लीपिंग लाइन मतलब आड़ी जो रेखा है, रेखा यानी कि रेश, रेखा है उसे योजक चिन्ह कहते हैं। अल्प विराम और पूर्ण विराम, ये चिन्ह उसमें आए हैं। कृति क्रमांक चौथी स्वमत मतलब अभिव्यक्ति। आप अपने मन से भी इसके विचार आप इसके बारे में व्यक्त कर सकते हैं, लिख सकते हैं, वो भी सही होगा। यहाँ नमूना के तौर पर उत्तर दिया हुआ है। भगवत गीता के बारे में अपने विचार लिखिए। देखिए उत्तर, भगवत गीता भारतीय संस्कृति की आधारशिला है। हिंदू शास्त्रों में इसका स्थान सर्वप्रथम है। इसके रचयिता वेदव्यास जी हैं। भगवत गीता में अठारह अध्याय और सात सौ श्लोक है। लोकप्रियता में इससे बढ़कर कोई दूसरा ग्रंथ नहीं है। गीता के अनुसार हमें साधारण जीवन में स्वार्थ और अहंकार का दमन करना चाहिए। बिना फल की आशा किए कर्म करते रहना चाहिए। भगवत गीता हमें अपनी भावनाओं पर नियंत्रण करना भी सिखाती है। क्रोध की स्थिति में तर्क समाप्त हो जाता है और मनुष्य उचित अनुचित में भेद करने में असमर्थ रहता है। बुद्धि की प्रेरणा से मन जब भटकने लगता है, उस समय विवेक मन की लगाम थामता है और हम न करने के, करने योग्य कामों से बच जाते हैं। छात्रों, परिच्छेद क्रमांक दूसरा, परिच्छेद क्रमांक दूसरा कहाँ है?
कौन से पन्नों पर है? तो देखिए, परिच्छेद क्रमांक दूसरा जो है वो है यहाँ पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक छप्पन और सत्तावन पर। कहाँ से शुरू होता है? स्वास्थ्य सुधार, यहाँ से लेकर आश्रम पहुंचूंगा यहाँ तक। इसमें कुछ कठिन शब्द आता है, वो कौन से? निमित्त। निमित्त मतलब होता है लिए। आजन्म मतलब जीवन भर। प्रवास मतलब सफर, यात्रा। इस परिच्छेद को आपको ध्यान से पढ़ना और उस पर जो कृतियां दी हैं उसे हल करना है। इस पर प्रश्न आया है, निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। तो पहली कृति आकलन कृति, आकृति पूर्ण कीजिए। स्वास्थ्य सुधार के लिए विनोबा जी के द्वारा किए गए कार्य। तो कौन से कार्य किए उनने? पहला, दस बारह मील घूमना, छह से छह से आठ सेर अनाज पीसना, तीन सौ सूर्य नमस्कार करना, नमक और सभी मसाले छोड़ देना। ये उनने स्वास्थ्य सुधार के लिए कुछ नियम बनाए थे खुद के लिए। अगला प्रश्न है छात्रों दूसरा, रिक्त स्थान पूर्ण कीजिए। पहला प्रश्न है, अर्थ सहित सारी गीता सिखाई बिना टिंब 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 मतलब रिक्त स्थान के। तो क्या होगा उत्तर? पारिश्रमिक के, पारिश्रमिक के। इसके लिए शब्द क्या होगा? पारिश्रमिक के। देखिए उत्तर यहां पर क्या है तो हाँ, अर्थ सहित सारी गीता सिखाई बिना पारिश्रमिक के, पारिश्रमिक इसे अधोरेखांकित करना है। दूसरा प्रश्न है, अंग्रेजी दो टिंब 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 या डैश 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 या रिक्त स्थान को सिखाई। तो प्रश्न कैसा होगा, उसका उत्तर कैसा क्या होगा? अंग्रेजी दो विद्यार्थियों को सिखाई। आकलन कृति दूसरी, आकृति पूर्ण कीजिए। आकलन कृति दूसरी है, आकृति पूर्ण की। विनोबा जी ने पैदल यात्रा की, कितने मील? जरा देखिए कितने मील? चार सौ मील। उत्तर क्या है? चार सौ मील। दूसरा प्रश्न है छात्रों, विनोबा जी ने इन इतिहास प्रसिद्ध किलों को देखा। कौन कौन से किलों को देखा? राजगढ़, सिंहगढ़, तोरणगढ़। तोरणगढ़ का नाम यहाँ दिया हुआ है, तो आपको यहाँ इन किलों के नाम लिखना है, राजगढ़, सिंहगढ़, तोरणगढ़। ठीक है। अगला प्रश्न दूसरा, विधानों के सामने सत्य असत्य लिखिए। केले, दूध और नींबू पर रहने के कारण ताकत बढ़ गई, ये सही है या गलत है? ये गलत है, मतलब आपको लिखना है असत्य। इसके आगे क्या लिखना है आपको? असत्य।
देखिए उत्तर यहाँ पर कैसा है, असत्य। दूसरा, प्रवास करते समय गीता जी पर प्रवचन का क्रम भी रखा था, ये सत्य है, आगे सत्य लिखा है। तीसरा, विनोबा जी ने छह महीने तक नमक नहीं खाया, ये असत्य है। अगला प्रश्न छात्रों, उत्तर लिखिए। हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए विनोबा जी ने क्या किया? तो आपको उत्तर लिखना है, तो यहाँ उत्तर दिया है, हिंदी के प्रचार के लिए विनोबा जी ने हिंदी के समाचार पत्र पढ़ने पढ़ाने का क्रम रखा। छात्रों, अगला प्रश्न है, जोड़ियां बनाइए। अगुट विद्यार्थी मंडल, उपनिषद ज्ञानेश्वरी, ब गुट नौ छः संस्था सत्याग्रह। इनमें से सही कौन सी वो जोड़ी मिलानी है? तो जोड़ी मिलाते हैं हम। विद्यार्थी मंडल, इसकी सही जोड़ी है संस्था। उपनिषद कितने होते हैं? नौ। ज्ञानेश्वरी छह अध्याय, और छठा नंबर का अध्याय छह के बारे में कहा, अध्याय छोड़ दो, उसका सही उत्तर क्या है? छह। कृति क्रमांक तीसरी शब्द संपदा, निम्नलिखित शब्दों से विशेषण बनाए। स्वास्थ्य, स्वस्थ, स्वस्थ, इसकी क्या होगा? देखिए नीचे उत्तर भी देख लीजिए। स्वास्थ्य का विशेषण क्या होगा? स्वस्थ। इच्छा, इच्छित। ताकत, ताकतवर। नमक, नमकीन, ये होना चाहिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द लिखिए। दूसरी, उसके विरुद्ध क्या होगा? पहली। आज्ञा, इसका विरुद्धार्थी अवज्ञा। अच्छा, बुरा, ज्यादा, कम, यही होगा। प्रश्न तीसरा है, निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखिए। सूर्य, सूर्य का समानार्थी क्या होता है? रवि, भास्कर, दिनेश, ये। शुरू, शुरू का समानार्थी होता है आरंभ। अनाज, अनाज का समानार्थी होता है अन्न। दूध, दूध का होता है दुग्ध। छात्रों, कृति क्रमांक चौथी स्वमत अभिव्यक्ति, इसका उत्तर हमेशा ध्यान रहिए। आप अपने मन से भी लिख सकते हैं, लेकिन उस मुद्दों को ध्यान रखते हुए लिखना है। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का वास होता है, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। तो इस स्वमत लिखना है, यहाँ नमूना के तौर पर दिया है उत्तर। दुनिया में स्वास्थ्य से बढ़कर कुछ नहीं होता। शरीर यदि स्वस्थ हो तो सब कुछ अच्छा लगता है, लेकिन यदि हम थोड़ा सा भी बीमार हो तो दुनिया बेमानी लगती है। किसी भी काम में मन नहीं लगता। यदि शरीर स्वस्थ हो तो सब कुछ अच्छा लगता है। इसलिए स्वास्थ्य को सबसे बड़ा धन कहा गया है। तन और मन का गहरा संबंध है, एक स्वस्थ हो तो दूसरा भी स्वस्थ है। इसलिए कहा गया है, पहला सुख निरोगी काया।
काया यानी कि शरीर। निरोगी काया के लिए न केवल तन बल्कि मन के भी स्वस्थ रहने की आवश्यकता है। स्वस्थ शरीर में भी स्वस्थ मन का वास होता है। छात्रों, परिच्छेद क्रमांक तीसरा कहां से शुरू होता है, जरा देखिए। हाँ, परिच्छेद क्रमांक तीसरा पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक अट्ठावन पर शुरू होता है। कहां से शुरू होता है यहां पर? अपरिग्रह मतलब संग्रह न करना। अपरिग्रह यहां से शुरू होता है तो संभव न हो सका यहां तक। इस परिच्छेद में कुछ कठिन शब्दार्थ आए हैं, जैसे अपरिग्रह, इसका मतलब क्या होता है? संग्रह नहीं करना, इकट्ठा नहीं करना, जमा नहीं करना। परिग्रह मतलब संग्रह करना। परिपालन अच्छी तरह पालन करना। साध्य जिसकी साधना हो ऐसा। छात्रों, इस परिच्छेद पर आपको कुछ कृतियां हल करनी है। तो प्रश्न है, निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। पहली आकलन कृति है, आकृति पूर्ण कीजिए। क्या पूछा है इस आकृति में, क्या भरना है हमें? विनोबा जी ने इन वृत्तों का परिपालन किया। विनोबा जी ने इन वृत्तों का परिपालन किया। कौन कौन सा? सत्य, अहिंसा, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह। इसका देखिए उत्तर कैसा होगा, इस तरह से आपको यही लिखना है। विनोबा जी ने इन वृत्तों का परिपालन किया, सत्य, अहिंसा, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह। अपरिग्रह। प्रश्न क्रमांक दूसरा है छात्रों, उत्तर लिखिए। विनोबा जी ने किन वस्तुओं का परिग्रह किया था? परिग्रह करना यानी कि संग्रह करना, जमा करना, इकट्ठा करना। तो विनोबा जी ने कौन सा परिग्रह किया था, जरा देखिए उत्तर। विनोबा जी ने लकड़ी की थाली, कटोरी, लोटा, धोती, कंबल व मतलब और पुस्तकों का परिग्रह किया था, पुस्तकों का परिग्रह किया था। कृति क्रमांक दूसरी आकलन कृति, उचित जोड़ियां बनाइए। अगुट में शब्द आए हैं राष्ट्रीय शिक्षा, विनोबा जी का साध्य, तीसरा है ब्रह्मचर्य। ब गुट में शब्द आया है वृत्त, योजना, आश्रम, सत्याग्रह। तो क्या होगा सही उत्तर, जरा देखिए तो जोड़िया। राष्ट्रीय शिक्षा मतलब इसका सही उत्तर, सही जोड़ी है योजना। विनोबा जी का साध्य आश्रम, ब्रह्मचर्य वृत्त। छात्रों अगला प्रश्न है, सही विकल्प चुनकर वाक्य पूर्ण कीजिए। सही विकल्प चुनकर वाक्य पूर्ण कीजिए। पहला, इस कारण शरीर पर भी टिम्ब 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 या डैश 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 या रिक्त स्थान। चादर ढक लेता हूं, धोती धोती ओढ़ लेता हूं, साबुन लगा लेता हूं। तो उसका सही उत्तर क्या है, जरा देखिए।
धोती ही ओढ़ लेता हूँ, ये सही उत्तर है। अब नीचे देख सकते हैं इसका उत्तर क्या है, तो ये देखिए, इस कारण शरीर पर भी धोती ही ओढ़ लेता हूँ। दूसरा विकल्प के लिए प्रश्न है, बंडी को टोपी वगैरह न डैश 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 मतलब रिक्त स्थान, खरीदने का वृत्त लिया है, धोने का व्रत लिया है, पहनने का व्रत लिया है। क्या है सही उत्तर? पहनने का वृत्त लिया है। ये आपको रिक्त स्थान में लिखना है, उसे अधोरेखांकित करना है। तीसरा है, जब भी सपने आते हैं तब क्या होता है? मन में एक ही विचार आता है, एक ही दृश्य दिखता है, अच्छी तरह सो <clears throat> सो नहीं पाता। क्या है? मन में एक ही विचार आता है। इनके उत्तर देखिए यहाँ पर लिखे हैं, इस कारण शरीर पर धोती ही ओढ़ लेता हूँ। दूसरा, बंडी कोट टोपी वगैरह न पहनने का व्रत लिया है। जब भी सपने आते हैं तब मन में एक ही विचार आता है। इन तीनों में जो हमने रिक्त स्थान भर दिए उसे अधोरेखांकित करना जरूरी है। अगला प्रश्न छात्रों, प्रश्न क्रमांक तीसरा, उत्तर लिखिए, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है, विनोबा जी के मन में क्या विचार आता था? उत्तर ये है, विनोबा जी के मन में विचार आता है कि क्या ईश्वर मुझसे भी कोई सेवा लेगा, ये विचार आता है। दूसरा प्रश्न छात्रों, विनोबा जी कौन सा कपड़ा इस्तेमाल करते हैं? उत्तर ये है, विनोबा जी करघे पर बुना कपड़ा इस्तेमाल करते हैं। कृति क्रमांक तीसरी, शब्द संपदा, परिच्छेद में प्रयुक्त संज्ञा, संज्ञा यानी के नाम चुन कर लिखिए, कौन कौन से आए इसमें। तो देखिए उत्तर में देखिए, लकड़ी, कोट, श्रद्धा, साध्य, यह संज्ञा के रूप में आए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों का वचन बदल कर लिखिए। जैसे एक है तो दो, मतलब एक वचन है तो बहुवचन करना है, और बहुवचन तो एक वचन करना है। तो देखिए थाली एक वचन है, आपको बहुवचन करना है तो थालिया ये होगा। लोटे, लोटे ये क्या है? बहुवचन है, आपको एक वचन करना होगा, लोटा। भोजन, भोजन का कोई नहीं होता, बहुवचन और एक वचन एक ही शब्द है, इसलिए भोजन भोजन। पुस्तकें बहुवचन है तो आपको एक वचन करना है तो क्या होगा? पुस्तक। प्रश्न क्रमांक तीसरा है, परिच्छेद में प्रयुक्त सर्वनाम चुनकर लिखिए। कौन कौन से सर्वनाम परिच्छेद में आए हैं? तो पहला है मुझसे, वह, मैंने, यह, ये जो शब्द हैं ये सर्वनाम के रूप में आए हैं। कृति क्रमांक चौथी, स्वमत अभिव्यक्ति, अपरिग्रह विषय पर अपने विचार व्यक्त कीजिए। अपरिग्रह का मतलब होता है संग्रह न करना।
अपरिग्रह का अर्थ है त्याग, संग्रह न करना, अर्थात आवश्यकता से अधिक कुछ भी ग्रहण न करना। जीवन निर्वाह के लिए जो और जितना अधिक आवश्यक हो उतना रखकर शेष का जन कल्याण के लिए त्याग कर देना, इसे अनासक्ति भी कहते हैं। किसी भी वस्तु में मोह न रखना भी अपरिग्रह कहलाता है। मोह अनेक दुर्गुणों का जनक है। दूसरी ओर अपरिग्रह अपनाने से धीरे धीरे हमारा हृदय निर्मल होता जाता है। व्यक्ति के व्यक्तित्व में निखार आने लगता है। न उसे कभी किसी वस्तु का लोभ सताता है, न ही किसी चीज के चले जाने का भय। छात्रों, परिच्छेद क्रमांक चौथा कहाँ है ये? देखिए, ये है पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक उनसठ पर है। कहाँ से शुरू होता है? तुम्हारे लिए कौन सा, यहां से लेकर दिल्ली जाऊंगा यहां तक। इस परिच्छेद में कुछ कठिन शब्दार्थ है, जैसे मान्यता का मतलब विश्वास, सत्यवादी सत्य बोलने वाला, दयामय दयालु, दीर्घायु लंबी आयु वाला, प्रचारक प्रचार करने वाला, रमता राम मतलब फक्कड़, एक स्थान पर न टिकने वाला। छात्रों, इन परिच्छेद पर आपको कुछ कृतियां हल करनी है। जैसे प्रश्न है, निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। आपको इस परिच्छेद को ध्यान से पढ़ना है और यहाँ जो कृतियां दी उसे हल करना है परिच्छेद के आधार पर। तो पहली कृति आकलन कृति है, आकृति पूर्ण कीजिए। पिता के गुण, एक गुण है दृढ़, दूसरे कौन कौन से गुण है जरा देखिए तो, सत्यवादी, दयामय, ये गुण होने चाहिए। देखिए, हाँ, पिता के गुण सत्यवादी, दृढ़ और दयामय। अगला प्रश्न है, इसका त्याग अभी नहीं करना। किसका त्याग नहीं करना अभी? दूध का। किसका त्याग नहीं करना है? देखिए, इसका त्याग अभी नहीं करना है, दूध का। छात्रों, अगला प्रश्न है, विधानों के सामने सत्य असत्य लिखिए। पहला प्रश्न है, दही का त्याग अभी तो मत करना। दही का त्याग अभी तो मत करना, ये उदाहरण सही है या गलत है? असत्य है। क्या है? असत्य। देखिए यहां पर यही देखते हैं सीधा, दही का त्याग अभी तो मत करना, ये वाक्य, ये विधान असत्य है। शायद खेड़ा जिले में सत्याग्रह करना पड़े, ये वाक्य परिच्छेद में आया है, इसलिए वो सत्य है। रेल विषयक सत्याग्रह अभी आवश्यकता है, रेल विषयक सत्याग्रह की अभी आवश्यकता है, असत्य, अभी आवश्यकता नहीं है, इसलिए वो वाक्य असत्य है। अभी तो मैं रमता राम हूं, दो एक दिन में दिल्ली जाऊंगा, ये वाक्य सत्य है। छात्रों, प्रश्न क्रमांक अगला, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। गांधी जी की क्या मान्यता थी? गांधी जी की क्या मान्यता थी, मतलब विश्वास क्या था गांधी जी को, कौन सा विश्वास था? तो ये गांधी जी की मान्यता ये थी, मतलब राय, विचार, विचारधारा। सच्चा पिता अपने विशेष चरित्रवान पुत्र पैदा करता है। अगला प्रश्न है छात्रों तीसरा, तीसरे में दूसरा, गांधी जी ने विनोबा जी के लिए क्या कामना की? कौन सी कामना की? देखिए ये तीसरे में दूसरा, ईश्वर तुम्हें दीर्घायु करे और तुम्हारा उपयोग हिंद की उन्नति के लिए हो। छात्रों कृति क्रमांक दूसरी है, जोड़ियां बनाइए। आकलन कृति है, जोड़ियां बनाइए, जोड़ियां मिलाइए, जोड़ियां लगाइए, ऐसा। गुट अ में शब्द है हिरण्यकश्यप, दूसरा शब्द है परीक्षा, तीसरा है पिता का पद और चौथा है चरित्रवान। ब गुट में है गांधी जी, पुत्र, निरादर, विनोबा जी। तो सही उत्तर क्या है, कौन सी जोड़ी किसे मिलती है? तो ये उत्तर इस तरह से है। हिरण्यकश्यप कैसे हैं? निरादर है, निरादर शब्द उसकी जोड़ी है। परीक्षा विनोबा जी, पिता का पद गांधी जी, चरित्रवान पुत्र, ये हैं सही जोड़ियां। छात्रों अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। आवश्यकता हो तो टिंब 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 या रिक्त स्थान या डैश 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 की मात्रा बढ़ाओ। किसकी? दूध की। किसकी? दूध की। यह देखिए उत्तर, दूध की। दूसरा प्रश्न है रिक्त स्थान के लिए, तुम्हारी टिंब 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 करने में मैं असमर्थ हूं। क्या? परीक्षा शब्द कौन सा आया है? देखिए, तुम्हारी परीक्षा करने में मैं असमर्थ हूं। रिक्त स्थान हमने जो भर दिया उसे अधोरेखांकित करना अवश्य है। प्रश्न क्रमांक तीसरा है, प्रश्न के उत्तर लिखिए। गांधी जी को क्या मोह में डुबो देता है? यहां ये प्रश्न का उत्तर है, विनोबा जी का प्रेम और चरित्र गांधी जी को मोह में डुबा देता है, मोह में डुबो देता है। अगला प्रश्न छात्रों, प्रश्न क्रमांक तीसरे में दूसरा, सच्चा पुत्र कौन है? सच्चा पुत्र किसे कहा जा सकता है? देखिए उत्तर तीसरे में दूसरा, सच्चा पुत्र वो है जो पिता से, पिता ने जो कुछ किया है उसमें वृद्धि करे, मतलब बढ़ोतरी करे। कृति क्रमांक तीसरी, शब्द संपदा। परिच्छेद में उपसर्ग युक्त शब्द चुनकर मूल शब्द और उपसर्ग अलग करके लिखिए। उपसर्ग किसे कहते हैं वो पहले समझ लीजिए। मूल शब्द के आरंभ में कुछ वर्ण अक्षर या कुछ शब्दांश जुड़ जाता है मूल शब्द के आरंभ में या शुरू में या पहले, मूल शब्द के पहले जो शब्दांश लगता है उसे कहते हैं उपसर्ग। तो ऐसे कौन से शब्द आए हैं ये हमें ढूंढने हैं परिच्छेद में। तो कौन कौन शब्द आए जरा देखिए उत्तर में। निरादर, निरादर, आदर ये मूल शब्द हैं। निर उसे आदर शब्द के पहले जोड़ दिया गया है, इसलिए निर ये क्या है, उपसर्ग है। उस तरह से दूसरा शब्द है असमर्थ। समर्थ ये मूल शब्द है, उसे अ समर्थ शब्द के पहले जोड़ दिया, इसलिए अ क्या हो गया, उपसर्ग। तीसरा शब्द है प्रयत्न। प्रयत्न मूल शब्द यत्न, यत्न यानी कि कोशिश। यत्न इस शब्द को प्र ये वर्ण जोड़ दिया है आरंभ में, शुरू में, इसलिए वो प्र शब्द क्या है, उपसर्ग है। इसलिए प्र धन यत्न, निर्धन आदर, अधन समर्थ। अगला प्रश्न है छात्रों, निम्नलिखित शब्दों के लिंग पहचान कर लिखिए। अगर नर मादा हैं तो पहचानना आसान होता है लिंग, लेकिन नर मादा के अलावा अगर दूसरे कोई हैं तो पहचानना मुश्किल होता है। उसे वाक्यों में प्रयोग करके ही आप पहचान सकते हैं। जैसे भेंट, भेंट शब्द क्या है, स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, कैसे पहचानेंगे? तो हाँ, भेंट शब्द को वाक्य में डालकर देखिए, वाक्य में प्रयोग कर। हाँ, मेरी उनसे भेंट हुई थी, क्रिया हुई थी, हुई इकारांत अगर क्रिया है तो वो स्त्रीलिंग होता है। भेंट हुई थी, भेंट हुआ था, हुआ आ आकारांत अगर आता है तो पुल्लिंग होता है। इसलिए भेंट हुई थी ये क्रिया के रूप से समझ में आता कि भेंट शब्द क्या है, ये स्त्रीलिंग शब्द है। दूसरा शब्द है प्रेम। क्या है? प्रेम। प्रेम, आ, प्रेम शब्द को अगर आप वाक्य में प्रयोग करोगे तो दादाजी पोते से प्रेम करते हैं, दादाजी, मैंने दादाजी से प्रेम की, ऐसा होता है नहीं, प्रेम किया, किया आ आया है ना, आ आकारांत, दादाजी ने पोतों से प्रेम किया आता है, इसलिए आकारांत आया। क्रिया का अगर आकारांत आया आरंभ तो वो होता है पुल्लिंग, इकारांत आया तो होता है स्त्रीलिंग। तो प्रेम शब्द भी क्या है, <clears throat> प्रेम शब्द क्या है, पुल्लिंग शब्द है। मान्यता मतलब अनुमति, विश्वास, मान्यता।
मान्यता, मान्यता मिली, मान्यता मिला ऐसा नहीं होता, मान्यता मिली, मुझे मान्यता मिली, मुझे स्कूल जाने के लिए मान्यता मिली, तो मान्यता, मुझे मान्यता है, उसकी मुझे मान्यता है मतलब विश्वास है, उसका नहीं होता है। तो ये मुझे मान्यता मिली, मिली ई आया, इसलिए क्या है, मान्यता शब्द स्त्रीलिंग है। काम, उसने काम की, ऐसा होता है क्या? नहीं होता है। उसने काम किया, या, या क्या है, अकारांत है, इसलिए काम शब्द क्या है, पुल्लिंग है। तो देखिए उत्तर कैसे है, भेंट स्त्रीलिंग, प्रेम पुल्लिंग, मान्यता स्त्रीलिंग और काम पुल्लिंग। अगला प्रश्न छात्रों, परिच्छेद में प्रयुक्त प्रत्ययुक्त शब्द चुनकर मूल शब्द और उपसर्ग अलग करके लिखिए। तो ये सभी शब्द प्रत्ययुक्त ही हैं। तो देखिए प्रत्यय किसे कहते हैं, मूल शब्द के बाद में, मूल शब्द के अंत में कुछ वर्ण या शब्दांश जोड़ा जाता है, उसे प्रत्यय, प्रत्यय शब्द, प्रत्ययुक्त शब्द कहते हैं। तो कौन शब्द आए देखिए, चरित्र, ये मूल शब्द है, उसे वान प्रत्यय लगाए तो हो गया चरित्र धनवान, चरित्र धन, धन मतलब अधिक प्लस वान हो गया चरित्रवान। तो ये शब्द क्या है, प्रत्ययुक्त है। सत्यवादी, सत्य धनवादी, सत्यवादी क्या हो गया, प्रत्ययुक्त शब्द। दयामय, मूल शब्द दया, मय ये उसे बाद में जोड़ दिया गया, इसलिए हो गया दयामय। तो होता है चरित्र धनवान, सत्य धनवादी, दया धनमय। छात्रों, कृति क्रमांक चौंतीस, स्वमत अभिव्यक्ति। सत्यवादिता के बारे में अपने विचार व्यक्त कीजिए। जीवन में सत्य का बड़ा महत्व है, इसमें बहुत शक्ति होती है, ये बड़े-बड़े साम्राज्यों को हिला देता है। महात्मा गांधी का उदाहरण हम सब के समक्ष है। उन्होंने बिना कोई शस्त्र उठाए मात्र सत्य के बल पर अंग्रेजी शासन से देशवासियों को मुक्त कराया था। सत्य संसार की सबसे प्रभावकारी नीति है। इस पर चलने वाला व्यक्ति न तो कभी अशांत रहता है और न भयभीत। सत्य से बढ़कर कोई धर्म नहीं है। सत्य मानव जीवन की अनमोल विभूति है। सत्य के मार्ग पर चलने वाले व्यक्ति के मार्ग में अनेक मुश्किलें आती है, अनेक कटु अनुभवों का सामना करना पड़ता है, परंतु सत्यवादी इन मुश्किलों से घबराए बिना अपने जीवन मार्ग पर आगे बढ़ता रहता है। छात्रों, कृति क्रमांक तीसरी है। देखिए यहाँ जो है सत्यवादिता, इस पर हमने प्रकाश डाला है, इसका उत्तर पूरा कर दिया है। तो छात्रों यहाँ पर हमारा स्वाध्याय पूरा होता है। छात्रों, यहाँ पर स्वाध्याय पूरा होता है। छात्रों, इस वीडियो को बार बार देखिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, अगर आप पहली बार मेरे इस वीडियो को देख रहे हो तो मेरा यूट्यूब चैनल ज्ञानसमृद्ध दिशा से अवश्य सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।